किस साइड लेटना हमारे बेबी के लिए ज़्यादा सही है? प्रेगनेंसी में प्रेग्नेंट महिला को किस साइड में लेटना ज़्यादा बेहतर होता है? तो जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसका आधा से ज़्यादा फोकस अपने बच्चे पर होता है। उसके स्वास्थ्य को लेकर महिलाएँ ज़्यादा सीरियस होती हैं कि इस दौरान क्या खाएँ, क्या पिएँ और कैसे रहें कि बच्चे को कोई नुकसान ना पहुँचे। और उनके दिमाग में ये भी ख्याल आता है कि प्रेगनेंसी के दौरान किस साइड सोना ज़्यादा बेहतर है। तो आज हम इसी टॉपिक को कवर करेंगे कि प्रेग्नेंट महिला को किस साइड सोना ज़्यादा सही है। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो बढ़ते हैं आगे कि प्रेग्नेंट महिला का किस साइड सोना ज़्यादा बेहतर होता है। ये पूछी जाने वाली सबसे ज़्यादा सवाल है कि प्रेगनेंसी में किस साइड सोएँ कि बच्चे को कोई नुकसान ना हो और उसका विकास भी सही तरीके से हो सके। कितनी महिला बोलती हैं कि मैं सीधा सोती हूँ तो मैं पेट के बल सोती हूँ तो इससे कोई नुकसान तो नहीं। तो आज मैं आप लोगों को बताती हूँ कि प्रेगनेंसी में किस साइड सोना ज़्यादा सही है। गर्भावस्था ऐसा समय होता है जब शरीर में कई तरह के बदलाव होते हैं। इन नौ महीनों में गर्भ में पल रहे शिशु का तेज़ी से विकास होता है, जिस कारण गर्भवती को थकान, जी मिचलाना, बेचैनी व शरीर में दर्द जैसी कई शारीरिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। गर्भवती महिला को ठीक तरह से सोने में भी परेशानी होती है। पहली बार गर्भवती महिला इन बात से अनजान होती है कि गर्भावस्था में कैसे सोना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। गर्भावस्था के शुरुआती दौर में आप किसी भी तरह से सो सकती हैं, लेकिन 16 हफ्ते बीत जाने के बाद आपको ध्यान देना है कि आप पीठ के बल न सोएं, यह आपके लिए खतरनाक हो सकता है। अब जानते हैं पीठ के बल सोना खतरनाक क्यों है। गर्भावस्था के दो महीने के बाद गर्भ में पल रहे शिशु का ठीक-ठाक वजन हो जाता है। ऐसे में जब आप पीठ के बल लेटती हैं तो शिशु आपके शरीर के निचले हिस्से से दिल तक रक्त पहुंचाने वाली नस पर दबाव डाल सकता है। ऐसे में आपको बेहोशी आ सकती है या फिर आपको नींद आने जैसा महसूस हो सकता है। हालांकि यह बहुत ज़्यादा देर तक पीठ के बल लेटे रहने से होता है, इसलिए कोशिश करें कि गर्भावस्था के 16 हफ्तों के बाद पीठ के बल न सोएं, बल्कि सोने के लिए सही पोजीशन का इस्तेमाल करें। अब जानते हैं कि सोने की सही पोजीशन क्या है। डॉक्टर्स और एक्सपर्ट के मुताबिक गर्भावस्था में बाईं तरफ करवट लेकर सोना सबसे सही पोजीशन होता है। इससे शिशु का बेहतर विकास होता है, साथ ही आपके शरीर को ज़्यादा आराम मिलता है। बाईं ओर करवट कर लेकर सोने से आपके गर्भनाल से आपके शिशु को सही पोषक तत्व प्राप्त पर्याप्त मात्रा में मिलते हैं। साथ ही आपका रक्त प्रवाह भी दुरुस्त बना रहता है। इस तरह सोने का एक और फ़ायदा है, इससे आपके शरीर के अंदर मौजूद विषाक्त तत्व बाहर निकल जाते हैं और आप कई तरह के संक्रमण आदि से बच जाती हैं। विशेषज्ञों के मुताबिक गर्भावस्था में पर्याप्त मात्रा में आराम भी बहुत ज़रूरी है। इस दौरान कम से कम सात नौ घंटे की नींद ज़रूरी है और अगर पॉसिबल हो तो आप दोपहर में भी दो घंटे की नींद ज़रूर लें। अगर इसके अलावा भी आपको सोने में कोई दिक्कत हो तो एक बार आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।